नमस्ते, I am from तिपरा, I am तिपरा स्टीट एनस्टेट एनस्टेट जेनल सेक्टरिस रोशेल अश्कर आज 21 में है, यानि पूर्ड प्रधान मंत्री और भारत रत स्टी राजीव कांधी जी का ड़त अनिवर्सरी राजीव कांधी, 17 भारत के पहले प्रधान मंत्री बंडि जवालाल नहरो के पोते और भारत के पहली महला प्रधान मंत्री स्टी इंदिरा गांधी के बड़े बेटे राजीव कांधी पहले के जीवन में राजीव गांधी एक पाइलेट थे वो इंडियन एरलाइन्स के पाइलेट थे और वो एक बेहतरीन पाइलेट थे उस समय जब वो प्लेन चलाते थे तो लोगों के मन में एक विश्वास था कि हाँ अब हम सेफ है अब हमें कुछ नहीं होगा क्योंकि हमारे पाइलेट स्री राजीव गांधी जी है पत्नी स्रीमती सोनिया गांधी बेटे स्री राहूल गांधी बेटी स्रीमती ब्र्यांका गांधी छोटे भाई संजे गांधी की मौत ने राजीव गांधी को राजनीती में ले आए 1981 में संजे गांधी के मौत के बाद पहली बार राजीव गांधी ने राजनीती में उत्रे पहली बार राजीव गांधी राचनीती में उत्रे 1981 के लोकसवा की चुनाव में इंद्रा गांधी ने अमीठी से राजीव गांधी को MP का टिकेट दिया और पहली ही बार राजीव गांधी ने शरत यादव को 2,30,000 वोटों से हराया और 17 अगस्ट को मेंबर ऑफ पार्लामेंट बने 1984 में इंद्रा गांधी के मौत के बाद वोटेश के सबसे यूवा प्रधान मंत्री बने और 1984 के लोगसवा के चुनाव में राजीव गांधी के नेत्रित्व में इंडरनेशनल कॉंगरेस ने एक एतिहासिक जीत हासिल की थी 415 सीटों का विपक्ष का नाम अम निशान मीड गया था उस समय वालिवर्ट के सुपरस्टार और आजीव कांधी के बच्पन के दोस्त स्री अमिताब बच्चन भी राजनीती में उत्रे 1984 के लोगसवा के चुनाव में अमिताब बच्चन ने इलावाद से चुनाव लड़े और जीत हासिल की 1984 के चुनाव में विपक्ष के बड़े बड़े नेता चुनाव हार गए जैसे कि पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाच्पाई को माधवराव सिंधिया ने हराया और पश्च्चिम बंगाल में सोमना चटर जी को मंतब अनर्जी ने हराया राजनीती से दूर रहने वाले राजीव अब राजनीती के दाव पेच सीख रहे थे प्रधान मंत्री बनने के बाद राजीव कांधी ने बहुत बहतरीन कुछ कदम उठाये थे जैसे की एंटी डिफेक्शन लो शावानू केस उन्होंने एक नया एकनोमिक पॉलिसी बनाया था साइंस और टेकनोलोजी पर ज़्यादा ध्यान दिया था नया एडूकेशन पॉलिसी बनाया था जैसे की जवालाल नवदे बिद्याले सेंट्रल गवर्णमेंट पर सीज एडूकेशन सिस्टेम चालू किया जिससे गाओ में बच्चे मुफ्त में बढ़ सके उनकी प्रचिस्टा से 1986 में MTNL तैयार हुआ तेलिफोन नेट्वार्किंग के डिवलप्मेंट के लिए उन्होंने फॉरेंट पॉलिसी चालू की टेकनलोजी के डिवलप्मेंट के लिए उन्होंने पब्लिक सक्टर में टेलिकॉम कॉंपनेश जैसे की MTNL और BSNL को डिवलप्ट किया राजीव गांधी के राजनेतिक सापोर्ट के बज़े से 2007 तक भारत में हर महीने 6 मिलियन फोन्स चालू किये गए उन्होंने पंचायत राज चालू की हमारे आज का यूज किया हुआ सारा टेकनलोजी जैसे की TV, फोन, टेलिफोन, कंप्यूटर, लेफटब, सब कुछ राजीव गांधी के देन है फिर भी कुछ पिपक्ष के नेता कहते है कि नहरू गांधी फिर्मिली ने देश के लिए क्या क्या है इतना सब कुछ करने के बावजूद आज के दिन 1991 में तामिल नारू में एक जनसवा की दोरान, बुम राष्ट की दोरा उनके हत्या कर दी गए आज भी इंद्रा गांधी जी का घर जो के आज एक म्यूजियम है उनमें राजीव गांधी जी के कप्रों की छोटे छोटे टुक्रे रखा गया है जिसे देखकर ही पता चलता है कि इतने दर्दनाक मौत मिली होंगी उन्हें आज का दिन इंडियान नेशनल कॉंग्रेस के लिए और सारे देश के लिए एक दुखत दिन है आज के दिन ही हमने एक ऐसी प्रधान मंत्री को खोया था जो देश को एक नए उचायू पर ले जाने की सपना देखता था जो साइंस और टेकनलोजी की डेवलप्मेंट की सपने देखते थे नमस्ते जय हिंद